नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सरोज शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. बात करेंगे हरियाणा की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको मौसम की खबर बता देता हूं कि यह अनुमान लगाया जा रहा है मौसम विभाग की ओर से कि हरियाणा के अंदर ठंड से अब राहत मिलेगी। ये भी बताया जा रहा है कि अब बिल्कुल जो ठंड है वो कम हो जाएगी और लोगों को इससे परेशानी नहीं होगी। दूसरी बड़ी खबर आपको बताता हूँ कि देखिए, हरियाणा में ये लड़की बहुत परेशान। करनाल के अंदर ये हमारे को खबर मिली है। खबर में ये पता चला है कि इस लड़की की जो हरियाणा परिवार पहचान पत्र बना है उसके अंदर अचानक जो इनकम का है वो चेंज हो गई। मतलब इस बच्चे की जो इनकम है वो 9 करोड़ रुपए दिखा दी गई है, जिससे इसका फॉर्म कहीं भी नहीं भरा जा रहा। आपको बता देता हूँ कि इसके बाद जो डीसी है वहाँ के, उन्होंने ये बताया कि परिवार पहचान पत्र में जो कुछ डिटेल्स अपने आप मतलब बदल रही है, इसके चलते कुछ सॉफ्टवेयर या कहाँ प्रॉब्लम आ रही है देखने को, लेकिन इसके चलते काफ़ी शिकायतें मिल चुकी हैं। किसी की बुढ़ापा पेंशन रुक चुकी है क्योंकि उनके फ़ोन नंबर अपने आप चेंज हो गए, किसी की उम्र आगे पीछे हो गई है, मतलब किसी की कम थी उसकी ज़्यादा दिखा दी, ज़्यादा वालों की कम दिखा दी, इससे भी पेंशन में दिक्कत आ रही है और काफ़ी लोगों को फ़ोन नंबर से दिक्कत आ रही है। इसके बाद डीसी ने कहा कि हमने सरकार से कहा और जल्द से जल्द इसका समाधान कराया जाए। इसके बाद अगली खबर बता देता हूँ। अगली खबर ये कि देखिए, किसानों चरखी दादरी के अंदर काफ़ी जो हम कह सकते हैं काफ़ी भारी संख्या में किसान फिर से सड़कों पर उतरे। उन्होंने ये कहा कि आज हम राष्ट्रपति को ये ज्ञापन भी सौंपेंगे और राष्ट्रपति को ये कहना चाहते हैं कि अगर हमारी जो सरकार की ओर से अगर हमारी मांगें पूरी नहीं हो पाई तो हम फिर से सड़क पर उतर जाएंगे और आंदोलन शुरू कर देंगे। इसके बाद आज की अगली खबर, अगली खबर ये है कि देखिए स्कूल, स्कूल कॉलेजेस वगैरह इसके चलते एमडीयू और आईजीयू है Rewari के अंदर, एमडीयू रोहतक, ये सभी कॉलेज और जो भी स्कूल वगैरह हैं 10वीं और 12वीं के, वो सभी कल से खुल जाएंगे। ज़्यादातर यूनिवर्सिटी और स्कूल ने नोटिस निकाल दिया है और आपको बता देता हूँ कि जो कॉलेज है उनका नोटिस आ गया है, उनको सभी बच्चों को जाना होगा, लेकिन स्कूलों के अंदर अभी 10वीं और 12वीं के बच्चों को बुलाया जा रहा है। हालांकि कई जगह 11वीं के बच्चों को भी बुलाया जा रहा है। इससे छोटे जो 10वीं है उससे छोटे उन बच्चों को अभी स्कूल में नहीं बुलाया जा रहा। हरियाणा की जितनी भी बड़ी खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। रोजाना आपको हरियाणा की बड़ी खबरें इस चैनल पर मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद।